स्वागत करता हूं दोस्तों आपका एड़ आवर के ओनलाइन प्लेट फारम पर दोस्तों एक बार फिर मैं आपके साथ हूँ लेकर कुछ नई कॉशन्स दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे राजस्तान की नदियां और जील से समंदी जो महतमुन कॉशन्स हैं उनके बारे में दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहां पर बता दो कि हम जल्दी ही लाइव सेशन लाइव क्लास शुरू करने वाले हैं और आपका हमारा यह जो सेशन है इस सेशन को आफटाफट से शेयर कर दीजे अपने अपने ग्रूप में ताकि जादा से ज्यादा वच्चे हम तक जुड़ पाए और मुझे भी पुनरबलन मिल पाए अभी मैंने यह वाड़ सही प्रिणियन सेशन के आए तो बस बिना देरी के हम लेते हैं हमारा पहला कोशन गड़सी सर सरोवर कहां इस देता है दोस्तों गड़सी सर गड़सी सर एक ऐसा सरोवर है जिस स सरोवर के पास गड़सी सर एक ऐसा सरोवर है जिसके पास जैसल मेर लोक संस्कृती संग्राले यह से तो आंसर का पता लग जाता है तो जो गड़सी सरोवर है यह बनाया था राव गड़सी सिंग ने जैसल मेर में और राव गड़सी सिंग ने जो सरोवर बनाया था ना इस इस रोवर के किनारे ही क्या है जसल मेर लोक संस्कृति संग्राले हैं और इस जील के एक गेट है इस जील का जो गेट है ना इस गेट का निर्माण एक विश्या ने करवाया था उस विश्या का नाम था टीलो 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 नामक विश्या ने इस जील का निर्माण करवाया था इस gate को टीलो की पॉल कहते है तो इसका गर हम right answer देखें तो right answer होता है जसल मेर में तो ये जील कहा है दोस्तों जसल मेर में है ठीक है लेते हमारा next question next question है मैं इदर आ जाता हूँ एक बार के लिए ठीक है next question है निमनल खित में से सुमेलित नहीं है आपको बताना दोस्तों इन में से कौन सी जील किस जीले से समधित नहीं है गर्सी सर जील जसल मेर पिछोला जील उदैपूर तलाब शाही जील बाड मेर गैप सागर डूंगरपूर फटापट से comment box में answer देजे कि कौन सा सही answer होगा कौन सा इसका right answer है कि गर्सी सर जसल मेर पिछोला उदैपूर तलाब शाही बाड मेर और गैप सागर डूंगरपूर दोस्तों गैप सागर को गैप सागर भी कहते हैं गर्सी सर की हमने last अभी जस्ट बात की थी बात आती है पिछोला जील की तो ये उदैपूर में है तलाब शाही दोस्तों यहां पे सुमेलित नहीं है तलाब शाही जो जील है इस जील के निर्मान के अगर हम बात करते हैं तो ये जो हमारी जील है ये धौलपूर में है कहा है दोस्तों ये जील धौलपूर में है और इस जील का निर्मान करवाया था हमारे जहांगीर का एक मनसबदार था और इस मनसबदार का नाम था सुलह खाँ ठीक है और इस सुलह खाँ के दुआरा इस जील का निर्मान करवाया था तो यहाँ पे जो हम अगर आंसर की बात करते हैं क्यों सा आंसर इसमें सुमेलित नहीं है कौन सा option तो ये से जो option है न दोस्तों ये से option यहाँ पे सुमेलित नहीं है तलाबे शाही कहा है धौलपुर में होती है नेट्स जील की बात करते है चांद बावडी चांद बावडी अभानेरी ये किस जिले में इस्तित है चांद बावडी किस जिले में इस्तित है ये हमारे राजस्तान की सबसे गहरी बावडी है और दोस्तो एक बात आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि बावडी निर्मान की जो कला है ये हमारे राजस्तान में या यो कहूँ कि बावडी निर्मान की जो कला है ये हमारे राजस्तान में एक जाती लेकर आई थी और इस जाती का नाम है शक शक जाती ये बावड़ी निर्मान कला अपने राजस्तान में लेकर आई थी तो ये ध्यान रखना है, ओके दोस्तों लेते हमारा next question दोस्तों तो ये था हमारा चांद बावडी वाला तो आभानेरी ये दोसा में है चांद बावडी की में बात करा था कि जो बावडी निर्मान कला है ये हमारे यहां पे हमारे भारत में शक जाती लेकर आई थी ठीक है लेते हैं हमारा next question नेक्ट्सकोश्ण है यहां मैं इधार आजाता हूँ नेक्ट्सकोश्ण है निम्न कफनों पर विचार करना है गजरूप सागर जैसलमेर में है और इसका निर्माण महारावल गजसिंग्ने करवाए था एक कतन ये है, दूसरा है कायलाना जिल जोधपुर में इस्तित है और इससे जोधपुर को पेजल सुलब करवाया जाता है तीसरा है, बाल समंध जिल जोधपुर में और इसका निर्मान गुजर परतिहार शाशक राव यहां पे बालक राव नाम पूरा नहीं है तो बालक राव ने करवाया था 1169 इस्वी में और गैप सागर जिल डूंगरपुर में इसके भीतर बातल महल बना हुआ है दोस्तों यहां पे हमें यह बताना है कि इन मेंसे कौन सा सही है इन जिलों के बारे में मैं आपको तोड़ा बता देता हूँ कि अगर हम बात करते हैं गजरूप सागर जैसल मेर की तो दोस्तों बिलकुल यह गजरूप सागर जैसल मेर है यह महारावल गज सिंग नहीं इसका निर्मान करवाय था जैसल मेर में यह जिल है इसके लावा अगर हम बात करते है काईलाना जील की तो काईलाना जील जोदपुर में है इसको यानि जोदपुर की काईलाना जील को हम जोदपुर की लाइफ लाइफ लाइन कहते हैं तो ये भी याद रखना है बालसमन जील ये बालक राव परिहार ने बनवाय था बिल्कुल सही है और गैपसागर जील के अगर हम बात करते हैं तो बिल्कुल ये डुंगरपुर में ही है और इसके भीतर बादल महल बनावा है यानि कि ये सभी के सभी जो कथन है ये सही है साथ ही एक और बात बताता है ताओं मैं आपको कि ये जो हमारी गैपसागर जी लेना जो कि डुंगरपुर में है महारावल गोपिनाथ ने बनवाई थी और इस जील के किनारे बागड की मीरा बागड की मीरा कौन है गवरी भाई है तो उसकी प्रतिमा है यहां पर इसके खाई गया है कि गैपसागर जील कहां है तो बिल्कुल यह गैपसागर जील कहां है दोस्तों डुंगरपुर में हैं दोस्तों एक एक बार इसे शेयर कर दीजे अपने-पने ग्रूप में ताकि जादे से जदा बच्चे जो हैं हम आपस में जुड़ पाएं ठीक है और राजस्तान उद्योग से रिलिटेड, रास्तान किर्शी से रिलिटेड, जील से रिलिटेड, इन सबी के एक साथ मज़ेदार मस्त वाले question solve करेंगे, तो gaps आगर जो जील है याद रखिये यह है डूंगरपूर में ठीक है, लेते हैं दोस्तों हमारा next question, तलाब ए शाही जो जी जील का निर्मान कहां करवाया था, ये रपेसी second grade teacher 2010 में आया हुआ है, और ये अभी just ये question आया भी था, तो तलाब ए शाही जील का निर्मान किसने करवाया था, सुहेल खान लिखाई ये सुलह खान थे, सुलह खान ऐसा कुछ नाम था इनका, सुलह खान थे, जो सुलह खान में काले गुलाब की खेती की जाती है, काले गुलाब की खेती की जाती है, ठीक है दोस्तों next question लेते हैं हम, next question राजस्तान के किस जीले में पलाया जीले देखने को मिलती है, पलाया जील, पहले में आपको बता देता हूँ कि पलाया जील क्या होती है, दोस्तों पलाया जील जो होती है न ये क्या होती है चटानी मरुस्तल में निर्मित है इस ता ये खारे पानी की जीले होती है चटानी मरुस्तल होता है उस चटानी मरुस्तल में के मद्धे निर्मित जो खारे पानी की जीले होती है उनको हम पलाया कहते है और पलाया जीले जो है ये हमें जैसलमेर म आगे बढ़ते हैं नेक्स कोर्शन के अगर हम बात करते हैं कि हमारा जो पिछोला जील का निर्मान एक बंजारे की दुआरा किस मेवाड के शाषनकाल में करवाया गया था मेवाड के कौन से शाषक थे उन शाषनकाल में इस पिछोला का निर्मान हुआ था तो बात करते हैं, option है मारे पास राणा लाखा, राणा सांगा, राणा मोकल और राणा कुम्भा यहाँ पे हमें आंसर देखना है कि पिछोला जील का निर्मान एक बंजारे ने करवाए था बंजारे का नाम पिछू मिलता है पिछू और इस पिछू बंजारे ने अगर हम देखें कि किस ने इस जील का निर्मान किस बंजारे ने इस जील का निर्मान कराय तो पिछू ने और किस के काल में महाराना लाखा के काल में ठीक है यह ध्यान रखना है राना लाखा जो हैं यह मेवाड के शाषक थे उनके शाषनकाल में इस जील का निर्मान हुआ था दोस्तो जील की बड़ी खास बात है जील के बीतर हमें जगमंदिर देखने को मिलता है जील के बीतर ही हमें जगनिवास देखने को मिलता है जगनिवास में अभी होटल लेक सरोवर संचालित है होटल लेक पैलेस संचालित है तो ताज ग्रूप के द्वारा संचालित है और इसके लावा जगमंदिर है जगमंदर की बड़ी खास बात है जगमंदिर में राणा करण सिंग हुआ करते थे उनके शाशनकाल में शाजहां को शरण दी गई थी और महाराना स्वरूप सिंग के शाशनकाल में जो निमत से भाग कराए थे ना अंग्रेज दिकारी उनको शरण दी गई थी ठीक है तो ध्यान रखना है तो राणा लाका इसका आंसर हो जाता है लेतना दोस्तों हमारा next question next question क्या है जल सरक्षन का प्रभावी उपाए हमें ढूबना है जल सरक्षन का प्रभावी उपाए इन में से कौन सा है मैं किदर जाओ यार इधर ही रहना पड़ेगा जल सरक्षन का जो प्रभावी उपाए है कौन सा है प्रंप्रागत जल स्रोतों यता कुआ बावडी जोहर पोकर आदिका हमें सरक्षन करना है वर्षा जलका नालियों के मात्यम से घरों के टाकों में संग्रण करना है छोटे छोटे एनिकट बनाने तलाबों का निर्मान करना है और पुराने जो सरक्षन पुराने हैं उनको सरक्षन देना है और उनकी कुदाई भी करने और last option उप्योग सभी तो दोस्तों सामाने से option है और पिलकुल यह सही है कि इनमे से जितने भी option है वो सभी right है दोस्तों हमें हमारे future का सोचना होगा, confirm सोचना होगा ताकि हमारी जो भावी पीडिया है वो जल का उसी परकार से उप्योग कर पाई जिस परकार से हम उप्योग कर रहे हैं तो इसका जो right answer हो जाएगा रहा दोस्तों वो होगा उप्योग सभी ठीक है 4 number इसका option बिलकुल right होगा, लेते हैं हमारा next question England की महारानी, okay, महारानी भई, England की महारानी Mary, यह तो मेरी हो गया मेरी महारानी की बात नहीं है, यहाँ पर Mary की बात है, Mary डबल मातर आएगी भई England की महारानी Mary का December 1911 में भारत की यात्रा हुई थी जब वो यहाँ पर पहुँची तो पुशकर जील का जब उन्होंने यात्रा की तो पुशकर जील पर उनके समरण के स्वरूप एक घाट बनाया गया था जिसका नाम जनाना घाट हम देते हैं, तो जनाना घाट जो है वो कहाँ पर है दोस्तों याद रखना नकी पे आना सागर पुशकर पिछोला आंसर तो मैं बातोई बातों में दे चुका हूँ, तो इसका जो आंसर है वो कौन सा है पुशकर जील में 1911 में इसे निर्मित किया गया था खास बात बताता हूँ मैं इस जनाना घाट की खास बात है दोस्तों कि यह जो जनाना घाट है यहीं पे गांधी जी की अस्तियों का विसरजन हुआ था और गांधी जी की अस्तियों के विसरजन के वज़े से इस घाट को अब गांधी घाट भी कहते हैं ध्यान रखना है गां कौन सी कोई से और यह कोई सुझा ने मulty नहीं है चाहल हो और यहमने तो राफ सोरो चाह चाहले चाहला है पच्पध्रानी के जीप है। एक और खाज बात बताता हूं आपको, कि हमारी जो पच्पद्राइ जीब है, यह कैसी जील है, जो राजस्थान का ही नहीं, भारत का सरवत्तम खाने योगे नमक का उत्पादन करते हैं। सबसे जोड़ा जो उत्तम कौालिटी का नमक है, वो इ बढ़ते हैं next question की और किशोर सागर तालाब कहां है किशोर सागर ठीक है यह कोटा में है या बूंदी में है या उदयपूर में है या किशनगर में है आंसर फड़ा फड़ से दीजिए अब किशोर सागर जो तालाब है किशोर सागर तालाब है कहां इसते थे कोटा बूंदी लगता हो जाँ है आपके साथ किके आपका आपका आपके साथ तो यहाँ पर हमांसर देखें तो कि शौर साल गड़। ताला बेना ये कोटा में है ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं next question को लेते हैं बाल समन्थ और काइलाना जील रास्तान की किस जीले में बहुत ही बढ़ी है बाल समन्थ बाल समन्थ बालक राओ परिहार ने बनवाई थी और 1169 में बनवाई थी और अगर बात करते हैं काइला काईलाना जील का निर्मान 1872 में करवाया था 1872 में सर प्रताप सिंग सर प्रताप सिंग ने इस काईलाना जील का निर्मान करवाया था तो आपको बताना कि यह जो जील है यह कहां है बाल समंद और काईलाना जील रास्तान के किस जीले में है हम लेते हैं हमारे option जैसल मेर, बाड मेर, जोधपूर और उदैपूर तो दोस्तों यदि हम बात करते है काईलाना जील की जिसको हम life line कहते हैं जोधपूर की तो confirm में कि बाल समंद और काईलाना जील जो है वो कहा है जोधपूर में है लेते हैं हमारा next question निम्नांकित में से कौन सी खारे पानी की जील नहीं है लून करंट से डीडवाना फलोदी और आना सागर सीधासा answer है फटाफट से आप comment box में answer दे दीजे कि कौन सी एक जील है इन में से जो खारे पानी की नहीं है, लून करण सर है, डीडवाना है, फलोदी है या आना सागर है, आंसर फटाफट से दीजिए, कि कौन सी जील खारे पानी की नहीं है, तो इजी आंसर है, फटाफट से मैं question का आंसर देता हूँ, आना सागर, आना सागर 1137 इस्वी में अर्नो राज अर्नो राज ये प्रतिविराज चोहान जो है, इनकी पितामा थे, प्रतिविराज चोहान थर्ड के पितामा थे, दादा थे, तो उन्होंने इस जील का निर्मान 1137 में करवाया था, जील की खास बात है कि ये राजोस्तान की जितनी भी जीले है ना, उन सब में सबसे खुबसूरत है, ठीक है, ध्यान रखना है, सबसे खुबसूरत पाल वाली जीले है, सबसे खुबसूरत पाल है, और इस जील के पास, इस जील की पाल पर जो शाजहां थे, उन्होंने बारादरी बनवाई थी, और इस जील की जो पाल है, उसी के पास जहांगीर ने दोलत ब पाग बनवाय था ठीक है तो यहां पे जो खारे पानी की जीले इसका अंसर क्या हो जाएगा आना सागर लेते हैं हमारा next question गैपसागर कहाँ है गैपसागर कहाँ है यह तो आचुका है ना तौ सीधा ही आँसर देता हूं है दूंगरपूर में है Except for इसे शेर कर दिजये संडे को हम 2 घंटे की मैराथन क्लास रखेंगे जिसमें राजस्तान कृशी, राजस्तान की उद्योग, राजस्तान की जीले, राजस्तान की नदियां और भी संडे तक जो टॉपिक होंगे उन सब का हम यहाँ पे टेस्ट लेने वाले हैं दो गंटे मैराथन क्लास लेंगे, ठीक है, तो चलो इसका जो आंसर हो गया वो है, डुंगरपूर लेते हैं हमारा नेक्स कोशन, बहुत ही प्यारा कोशन है दोस्तों, राजस्तान की कौन सी जील ऐसी है, जिसे रामसर आरदर भूमी की सुची में शामिल किया गया है, अक्च इस जैव विदतान नम भूमी आदी के सरक्षन के लिए क्या हुआ था, एक सम्मेलन हुआ था, और इस सम्मेलन के अकोर्डिंग पूरे विश्व में ये रामसर जो साइट्स हैं, इनका निर्मान किया गया था, आपको बताना की इनमें से कौन है, रामसर साइट्स, जैसमं तो दोस्तों सही आंसर है, सामबर ये एक वेटलेंड है, और हमारे जो भारत है न, ये स्वरी राजस्तान, राजस्तान का सबसे बड़ा वेटलेंड है, इसके लावा एक और वेटलेंड है अपने राजस्तान का, वो है केवलादेव, केवलादेव वेटलेंड को 1 कोशन की और नेक्स कोशन है जैत सागर तालाब कहा है वाव शामदार सा कोशन है उदैपूर में है बुंदी में है जोदपूर में है या भिलवाडा में है आपको अंसर देना है कि जैत सागर तालाब कहा है जैत सागर आपको बता देता हूं कि जैत सागर सीचाई पूर्टी के लिए निर्मित किया गया था। चटनी, गल की नामक नटनी, नटकी है, ओके, तो गल की नामक नटनी का चबूतरा इस देते हैं, तो फतैसागर, आनासागर, पिछोला और फाइसागर, तो आपको बताना है, कि गल की नटनी का जो चबूतरा किस जील के पास है, तो चबूतरा का मतलब है, उसकी समाधी आप मान सकते हैं तो समाधी किस जील के पास है तो दोस्तों अगर हम बात करते है समाधी की तो हमारी ये जो पिछोला जील है ना पिछोला जील इसी पिछोला जील के पास सी गलकी नितनी का चब उत्रा है और पिछोला जील की बड़ी खास बात है बताता हूं मैं आपको कि पिछोला जील राजस्तान की वो पहली जीले जहां पे सोर उर्जा चलित नाव का संचालन किया गया था ध्यान रखना है बांकली बांद जालोर जीले में है किस नदी पर है दोस्तों बांकली बांद बहुत जादा फैमेस है ये लूनी की साहिक नदी पर है अब जो हमारे पास ऑप्शन है जवाई बांडी सूकडी खारी ये सभी की सभी लूनी की साहिक नदिया है आपको ये बताना है कि इन में से वो कौन सी नदी है जिसके उपर बांकली बांद बनावा है जवाई बांडी सूकडी खारी तो दोस्तों कर हम आंसर की बात करते हैं तो हमारा जो बांकली बांद है ये सूकडी नदी पर है जालोर में बांकली बांद कहा है सूकडी नदी पर है जालोर में जो लूनी की सहायक लेते हैं हमारा नेक्स कोशन उदयपूर शहर को जलापूर्थी करने ही तो अरावली की पहाडियों में एक सुरंग का निरमान किया गया है। इसका दोस्तों जो राइट आंसर होता है ना इसका राइट आंसर है देवास जलसुरंग ये साबरमती नदी पर बनाई गई थी राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों राइट आंसर हो गया देवास जलसुरंग ठीक है ये साबरमती नदी पर बनाई गई थी 2011 में पूर्ण हु दोस्तों आप देख रहे हैं जो भी चैनल पर नहीं है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और लाइक तो करी दीजे ठीक है ओके आगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन पे नेक्स कोशन लेते हैं हमारा कि विश्रू में उपलब्द कुल जल का कितना प्रतिशत भाग मन जल है वो खारा पानी का है करीब 97 परसेंट जो पानी है वो कैसा है खारा है हमारे उप्योग का नहीं है इसमें से 3 प्रतिशत पानी शुद्ध है और उसमें से भी हमारे लिए जो अविलेबल वो सीमित है आपको बताना कि कितना प्रतिशत है तो इसमें जो आंसर आता है व वो हमारे उपियोग का है बाकी हम उपियोग में नहीं ले बाते हैं वो ग्लेशियर के रूप में सुरक्षित है निमन में से वह बांग बताना है जो इस्तित है चितोडगड में बिलास गुढ़ाबांग गैपसागर और भीमसागर ठीक है आपको बताना है कि चितोड़गड में कौन सा बांध है बिलास, गुढ़ा, गैबसागर, भीमसागर ठीक है दो दोस्तों इसमें जो भीमसागर है ये कहां इस्तित है चितोड़गड में इस्तित है जील के बाद होता, फते सागर, जैसमंद, रासमंद या उदे सागर, तो आपको बताना है कि किस जील के बाद ये बेड़च हो जाती है, तो दोस्तो सीधा सा अंसर है, ओप्शन है इसमें D, तो उदे सागर जील के पशाद, जो हमारी आयड नदी है, किस में बदल जाती है, एक्चल में, आयड नदी को ही बेड़च कहते है, इस जील के बाद, और ये जील है उदैपूर में, ठीक है, लेते हैं हमारा next question, 25 के बाद सीधा 29, ये कैसे नमबरी मोर किया जार, चलो कोई नहीं तो हम देखते हैं, next question है, जो भी है, रास्तान में प्रंप्रागंजल के रूप में बेरियां या जो छोटी कोई हैं, वो निर्मित की जाती हैं, अब ये किन जिलो में होती हैं, एक बाद बता दे तो मैं आपको बेरियों के लिए, या कोई के लिए, ये रिसाव से बनी भी होती है, रिसाव बेरियां कहलाते हैं, इनको रिसाव बेरियां कहते ह जैपुराजमेर में या, कोटाबुंदी में या, बाढ़र जैसलमेर में या, چितोडगर भीलवाड़ा में रिसाव बेरि का मतलब है कि ये जो बेरियां होती है या कुई होती है ये कम गहरी , सक्डी गर्तनुमा रचना होती है ये कोई एक बड़ा जलाशे होता है उस जलाशे के समीप इनका निर्मान किया जाता है एक बड़ा सा जलाशे होता है उसके समीप निर्मान किया जाता है और उस जलाशे का जो पानी है वो रिस रिस कर इनके अंदर पहुंचता है तो ये जो है हमारे राजस्तान के बाड मेर और जैसल मेर में बनी हुई है, ठीक है, ध्यान रखना इनको, next question पहाते है, 25 नंबर का question दे रखा है, राजस्तान में जल संग्रण हेतु भूमिगत जल आधारित रचना हैं, दोस्तों, भूमिगत जल आधारित, भूमिगत का भूगर्बिक जल से है भूगर्बिक जल से याद रखना है भूगर्बिक जल से बावडी, कुवा, टांका या एक वै दो तोनों इसमें जो कुछ टांका का सम्बंद है वर्षा जल से वर्षा जल वर्षा जल आता है और इस कुंड में जो टांके टांका या कुंड होता है प कुवें का सम्मंद भी भूगर्विक जल से होता है और बावडी भी एक परकार का कुवाई होता है तो राइट आंसर जो होगा इसमें वो हो जाएगा एक दो दो नो ठीक है ध्यान रखना है नेक्स कोर्चन हम लेते हैं नेमनल खित में से किस नदी का जल बंगाल की खाड़ी में जाता है ठीक है आपको चार उप्शन मिल रहे हैं सोम का, साबरमती का, लूनी का बेड़ अचका आपको बताना है कि कौन सी नदी है जिसका पानी बंगाल की खाड़ी में जाता है दोस्तों पहला उप्शन सोम, सोम माही की सायक है तो माही गिरती है अरज़ागर में, त तो सोंग का पानी पंगाल की खाड़ी में नहीं आता है, फिर बात आती है साबरमती की, तो साबरमती जो नदी है, ये साबरमती नदी सीधा खंबात की खाड़ी में जाती है, यानि कि अरब सागर में, इस नदी के किनारे एहमदाबाद है, लूनी नदी जो है, ये लूनी न चंबल चली जाती है यमुना में और यमुना चली जाती है गंगा में और गंगा चली जाती है बंगाल की खाड़ी में यारि कि हमारी जो बेड़च नदी है ये नदी ही बंगाल की खाड़ी तक जल लेकर जाती है लेते हैं हमारा next question आहड सब्वेता किस नदी के किनारे पर इस्तित है आहड सब्वेता दोस्तों आहड सब्वेता जो है इसको हम आयड सब्वेता भी कहते हैं इसको धूल कोट भी कहा जाता है तो रूपनगड तो अजमेर में है पहला option है जो रूपनगड तो रूपनगड तो कहा है दोस्तों अजमेर में है फिर बात आती है कोठारी नदी की तो ये तो भीलवाडा में है क्योंकि आयड सब्वेदा कहा है उदैपुर में है नहीं है कांदली नदी के किनारे कौन से सब्वेता है कांदली नदी के किनारे गणेश्वर सब्वेता है नीमका थाना में और कोठारी नदी के किनारे बागोर भीलवडा में बागोर सब्वेता है बागोर सब्वेता वही है दोस्तों जहां पे विश्व के प्राजीन तम सालन के साक्षे मिले थे ठीक है लेते हैं हमारा next question माही नदी से संबंदित कथनों पर विजार करते वे ऐसुमेलित कथन बताना है ऐसुमेलित बताना है यानि ऐसुमेलित का मतलब है जो सही नहीं है उसी कथन को हमें बताना है टाइम का भी मुझे मिशेश ध्यान रखना होग तो हमारी जब हम बात करते हैं इस माही नदी के संदर में तो हमारी माही नदी पहला option है माही नदी को दक्षन राजस्तान की स्वन रेखा कहते हैं बिल्कुल कहते हैं बैस सही बात है माही की राजस्तान में कुल लंबाई 500 चिंतर ओ लो यह जो दूसरा option है नहीं यही गलत हो गया माही नदी की कुल लंबाई है 506 राजस्तान में कुल लंबाई 506 राजस्तान में मात्र 119 किलो मेटर हम देख लेतें C option तो दो हमारा जो option है यह इसमें सुमेलित नहीं है लेकिन फिर भी 30 राजस्ता पढ़के देख लेतें कि क्या पता answer में कोई mistake हो option में तो हमारी जो माही नदी है यह करकरेखा को दो बार पार करती है बिल्कुल सही बात है करकरेखा को दो बार पार करती है और माही नदी राजस्तान में खांदू बासवाडा से तो बिल्कुल सही है हमारा जो option है वो माही वाला जो बी option है वो ही गलत है ठीक है न यह ध्यान रखना है तो बी option राइट नहीं है लेते हैं हमारा next question कौन सी नदी है राजस्तान की जिसे रुंडित नदी या रुंडित सरीता कहते हैं कौन सी नदी है जिसे रुंडित सरीता कहा जाता है रुन्डित का मतलब क्या होता है दोस्तों रुन्डित का मतलब होता है वो नदी जो एक्चुल में क्या होता है कि पहले किसी और मार्ग पर जाती थी यह यह कह देता हूं कि मैं एक्जामपल देता हूं जैसे हम गगर नदी की बात करें गगर नदी पहले फोर्ट अबास पाक यानि जहां पहले जाया करती थी वहां ना जाकर अपने ही मार्ग पर रुक जाए तो उसको हम रुंडित नदी कहते हैं या खंडित नदी भी कहते हैं और इन में से वो खंडित नदी जो है वो है हमारी बान गंगा दोस्तों बान गंगा जो पहले है ना यमुना तक जले के ज लेते हैं हमारा next question उद्गम से समापती की और लूनी नदी के विस्तारित जिले बताने हैं आपको बताना है कि उद्गम से यानि कि अजमेर की नाग पहाडियों से ये निकलती है अजमेर की नाग पहाडियों से निकल कर ये जालोर में होते हुए राजस्तान से बाहर चली जा तो अजमेर, अजमेर से निकल करिये जाती है नागोर, नागोर से निकल कर जाती है पाली, पाली से जोदपुर, जोदपुर से बाडमेर, बाडमेर से जालोर यानि कि इसमें जो हमारा पहला उप्षन है ना ये पहला उप्षन ही क्या है राइट हो जाता है पहला option ही कह दोस्तो right है ठीक है आगे बढ़ते हैं next question को लेते हैं लूनी नदी का जल किस में गिरता है बहुत ही अच्छा सा sweet सा question है कि लूनी नदी का जल किस में गिरता कच की खाड़ी में या जवाई बांध में या बंगाल की खाड़ी में या कच की रन में तो मैं आपको बता चुका हूँ, हमारी जो लूनी नदी है, अरब सागर में अपना चल लेक कर जाती है, अब confusion रहता है या कच्छ के रन में जाती है, या खंबात की खाड़ी में जाती है, तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम इस question की बात करते हैं, तो हमारी जो लूनी नदी है यह कहा जाती है, यह कच्छ के रन में जाती है, कच्छ के रन में जाकर यह बिलीन हो जाती है, ध्यान रखना है इसको लेते हैं, तो इसका answer मैं टिक कर दता हूँ, कच्छ कारण इसका सही answer है लेते हैं हमारा फटाफट से next question बहुत ही प्यारा सा question है कि किस जील के किनारे किस जील के किनारे टॉड रोक वे नन रोक देखने को मिलती है तो कौन सी जील है इन मेंसे जिसमें टॉड रोक और नन रोक देखने को मिलता है राससमंद, फतेसागर, नक्की और जैसमंद दोस्तों टॉड रोक जो मेंडक्य जैसा दिखता है नन रोक जो गुंगट निकाले हुए पानी पिलाते वे गुंगट निकालकर पानी पिलाते वे महिला के समान आकारवाली चटान है वो कहला दिये नन रोक ये दोस्तों इन में से वो जील कौन सी ही तो आंसर देना है तो ये जो राइट आंसर होगा इसका होगा नक्की जील है याद रखना है नक्की जील दोस्तों वह जील है जो इसकी खास बात है कि इसके किनारे टॉड रोक है इसके किनारे नन रोक है, इसके किनारे होर्न रोक है, इसके किनारे और भी जैसे कैमल रोक है, पैरट रोक है, सुसाइट पॉइंट रोक है, हनीमून पॉइंट रोक है, इस जीर के किनारे ही है, सारे पॉइंट देखके आओ, ओके आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कॉस्चन प करती है, माही, बाणगा, लूनी या चंबल, अवनाली का परदन दोस्तों ऐसा होता है कि जब नदी क्या करती है, अपने धरातल को V-shape में काथने लगते हैं, इस रूप में, V-shape में काथते हैं आगे बढ़ते हैं, यहां पर यह tardy यहाँ पे बहने लगते है इस रूप में तो जब नदी वीशेप में बहे तो उसको हम बोलते है अवनाली का परदन और इस परकार का परदन करने वाली राजस्तान की एक ही नदी है और वो नदी कोने चंबल ठीक है दिहान दिया है अगे बढ़ते हैं नेक्ट कौ्शन को लेते हैं अंसर दीजे कमेंट बोक्स में कि अगर हम बात करते हैं आंसर की तो राइट आंसर जो हमारा होता है वो राइट आंसर है हमारा यहां पे जो साबर मती है ने सही वाकल हत्मती मेश्वा वैत रख ये सभी की साबर मती की साइग नदिया है ठीक है न दोस्तों याद रखना है लेते हैं हमारा आज की सेशन का लास्ट कॉशन 35 नमर इस पे 36 मार्किंग और के कौन सी नदी ड है जो डूंगरपूर और बासवाड़ा के बीच सीमा बनाती है तो दोस्तों बनास बेड़च चंबल और माही इन में से जिस नदी के हम बात करते हैं तो वो नदी है माही नदी याद रखना है माही नदी इस पे ऐसे भी कौशन आता कि माही नदी किन दो जिलों के बीच मे बनातीये दूंगरपूर के बीच में, और ना के बीच में, मही नदी नहीं जो माही नदी बनातीय ऐसमा यह घ्या. I hope आपको यह क्षेन अच्छे लगे ओंगे और भी मस्त मस्त कोशन हम लेकर आएंगे बहुत ही शांदार संडे वाली क्लास दो गंटे की रखेंगे आप पीछे वाले जो टॉपिक्स हैं अच्छे से तयार कर लीजिए और हम फिर मिलते हैं कल अभी के लिए गुड़ नाइट बावाय टेक क्या थैंक यू जैहिंद